हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, मैं आपको एडवोकेट विकास सिंह, जो कि सुशांत सिंह राजपूत के फैमिली के एडवोकेट हैं, उनका एक ट्वीट दिखाने जा रहा हूं, जिससे यह साफ हो जाता है कि सुशांत सिंह राजपूत का ये जो केस है ये 100% नहीं 200% दोस्तों मर्डर का मामला है। और दोस्तों आपको याद होगा कि यही बात रूप कुमार शॉ, जो कि कूपर एम्प्लॉय के एक स्टाफ थे, उन्होंने भी यही बात बोला था। तो दोस्तों एडवोकेट विकास सिंह का वो ट्वीट देखते हैं। वो लिखते हैं, getting frustrated by the delay in CBI taking a decision to convert abetment to suicide to murder of SSR। यानी कि लिखते हैं कि वो काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो जा रहे हैं इस बात को जानकर कि CBI इतना देरी लगा रही है अबेटमेंट टू सुसाइड को मर्डर में कन्वर्ट करने के लिए। The doctor who is a part of AIIMS team had told me long back that the photos sent by me indicated 200% that it's death by strangulation and not suicide. दोस्तों एडवोकेट विकास सिंह कहते हैं कि जिस Doctor को उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत के फोटोज भेजे थे और वो Doctor एम्स की टीम का एक मेंबर भी है, तो उन्होंने ये कहा था कि ये फोटोज देखकर 200% लगता है कि ये जो डेथ है ये बाय स्ट्रैंगुलेशन है, यानी कि गले को दबा के मारा गया है और ये सुसाइड का मामला नहीं लगता है। यानी कि दोस्तों एम्स के एक Doctor का भी यही मानना था कि ये 100% नहीं दोस्तों 200% मर्डर का मामला है।
Family is definitely having grave doubt that this is not suicide and this is murder. परिवार को बड़ा गंभीर शक है कि शायद ये सुसाइड नहीं, क्योंकि हमारा जो एफआईआर था वो अबेटमेंट टू सुसाइड था, लेकिन अब जिस तरह की बातें आ रही हैं अब लग रहा है कि शायद ये सुसाइड नहीं, अबेटमेंट टू सुसाइड नहीं बल्कि बहुत गंभीर अपराध शायद मर्डर का है।
अब दोस्तों देखते हैं आगे आगे क्या होता है। हम सबको तो सुशांत सिंह राजपूत केस में CBI पर बहुत उम्मीद है और जहां तक खबर है दोस्तों CBI ने अच्छा काम भी किया है, मैं आपको बताते आया हूं। लेकिन अब बात यह है कि कब वो अपना जो इन्वेस्टिगेशन का उनका रिपोर्ट है वो कब वो सामने लाएंगे। दोस्तों आप बनेगा मेरे चैनल से, जैसे जैसे कोई खबर आएगी मैं आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, बाय बाय।